तो फ्रेंट्स लेट स्टार्ट फूल गोबी वाला ओमलेट हमने फूल गोबी थोड़े सी दी क्योंकि यह सिंगल ओमलेट है यह यह आपके होगी फूल गोबी और यह होगी हमारी कटोरी अब इसके अंदर फूल गोबी जो हमने अभी कत्री थी उसके अंदर नमक थोड़ी सी लालमिच स्वाद के नुसार और यह अंडा लिया हमने टक टक यह हमने अंडा ले लिया और इनको हमने सिंपल वे में मिक्स किया इधर यह आपका होगी गया है अब आते हैं हम लोग तबे के ऊपर यह तेल मैंने डाला हुआ था पहले से हलका सा इसके ऊपर हमने एज इस अंडे के साथ मिक्स की हुई कत्री हुई जो गोबी है स्वाद के अंसार जो नमक और मिर्ष्ट वगरा डाला था वह हमने रप करके अमलेट के लिए हमने इसको तैयार कर दिया है तबे के ऊपर देखिए थोड़ी देर के अंदर आपका ओमलेट गोबी तैयार हो जाएगा इसके साथ में हम लोग एक और ओमलेट भी शुरुआत करते हैं जो है धनिया धनिया ओमलेट उसके अंदर भी थोड़ा सा नमक डाला हमने थोड़ी सी मिर्ची डाली और थोड़ा सा धनिया जो है हमने उसके अंदर डाला ये है हरा धनिया जो इसके स्वाद को बढ़ाता है ओमलेट को देखिए तब तक ये हमारा ओमलेट तैयार हो रहा है और धनिया वाला ओमलेट के लिए हमारा मैटेरियल ये तयार हो चुका है ओमलेट को लोग अलगलग तरह से अलगलग टेस्ट के इसाथ से बनाते हैं इसमें आप मन चाहे स्वाद डाल सकते हैं, मन चाहे फ्लेवर डाल सकते हैं क्योंकि अंडा जो है शरीद के लिए वैसे पोस्टिक होता है और ये हमने अल्टी-पल्टी कर दिया इसको जब तक ये बन रहा है इसके अंदर अगर कुछ और मसाले भी डालना चाहें तो आप अपने इसाफ से डाल सकते हैं देखिए अब हमारा ये तयार हो रहा है गोभी वाला ओमलेट ठीक है जी अब गोभी वाला ओमलेट के उपर इसको चटपटा करने के लिए आपने एक स्लाइज या दो स्लाइज के हिसाब से इसी बहाले स्लाइज भी गरम हो जाएगी और इसका स्वाज जो है और बड़ा दे गोबी वाला ओमलेट ठीक है जी अब जो है अराम से स्लाइस भी गरम हो गया आपका उठाईए और इसको अराम से परोसिए ये है जी हमारा गोबी वाला ओमलेट नाव स्टार्ट हमने इसको साफ किया हलका सा इसमें उसी तरह से टेल डाला ताकि तेल गरम हो जाए अब हम तैयार करते हैं धनिये वाला ओमलेट धनिये वाला ओमलेट जो है शरीरिक प्रति हिरोदक शक्ति को बढ़ाता है जब तक यह तैयार हो रहा है तब तक हम इसका मजा लेते हैं है यह आपका तैयार होने की इस्थिति में है आपका धनिये वाला ओमलेट सिरफ एक से तीन मिनट के अंदर वेरी इसली आप घर में तैयार करते हैं अलगलग फ्लैवर्स अलगलग वेजटेबल्स के साथ ओमलेट स्लाइज भी गरम हो रही है साथ साथ में ओमलेट भी बनके तैयार है अब आप इसको खाने के लिए तैयार हो जाईए यह जी अमारा धनियवाला ओमलेट क्थोग कर चूँभ तैयार कर ता ह।